दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके हमारे चैनल Cricket भविष्यवाणी पर। आज की इस वीडियो में हम आपको मुंबई इंडियंस और राजस्थान रॉयल्स के बीच होने वाले ipl सीजन 17 के 14वें मैच के देंगे सारी डिटेल्स, जिसमें होगी पिच रिपोर्ट, साथ ही विनर प्रेडिक्शन, सब कुछ शामिल रहेगा, इसीलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। दोस्तों, ये मैच 1 अप्रैल यानी सोमवार के दिन मुंबई के होम ग्राउंड यानी वानखेड़े स्टेडियम पर शाम 7:30 बजे से खेला जाएगा। इन दोनों टीमों के हेड टू हेड कंपैरिजन की बात करें तो दोनों ही टीमों ने आपस में अब तक 27 मैच खेले हैं, जिसमें से 15 मैच मुंबई ने जीते तो वहीं 12 मैच राजस्थान ने अपने नाम किए हैं। हालांकि इन दोनों के बीच हुए पिछले 5 मैचों में मुंबई ने 4 मैच जीते और राजस्थान ने सिर्फ एक मैच जीता है। दोस्तों, आपको ये भी बता दें कि राजस्थान अपने पिछले दोनों मैच जीत कर आ रही है, तो वहीं दूसरी ओर मुंबई अपने पिछले दोनों मैच हार कर आ रही है। स्टेडियम की बात करें तो वानखेड़े स्टेडियम एक हाई वेन्यू स्टेडियम माना जाता है, जहां पर अमूमन काफी बड़े बड़े स्कोर बनते हुए नजर आते हैं। इस मैदान पर अब तक 109 मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 50 बार जीत हासिल की है, तो वहीं बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 59 बार जीता है मैच। यानी देखा जाए तो इस मैदान पर पहले या बाद में बल्लेबाजी करने का उतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ता और इस मैदान पर पहले बल्लेबाजी करते हुए एवरेज स्कोर एक रन का होता है। तो अगर हम वानखेड़े स्टेडियम की पिच की बात करें तो ये पिच बैटिंग पिच मानी जाती है, जो कि बल्लेबाजों को काफी ज्यादा मदद करती है और इस पिच पर पेस और बाउंस दोनों ही बिल्कुल मौजूद है, जो कि इसे बल्लेबाजी करने के लिए बिल्कुल अनुकूल बनाता है और यही वजह है कि इस मैदान पर काफी बड़े बड़े स्कोर देखने को मिलते हैं। चलिए दोस्तों, जरा एक नजर डाल लेते हैं दोनों टीमों के स्टार के रिकॉर्ड्स पर। तो शुरुआत करते हैं राजस्थान के धुरंधर रियान पराग से। रियान पराग ने पिछले दोनों मैचों में काफी शानदार प्रदर्शन करके राजस्थान को काफी अच्छी शुरुआत दिलाई है। रियान पराग ने देखा होगा कि पिछले मैच में 45 गेंदों पर 84 रन ठोके थे, जिसमें से 6 छक्के और 7 चौके शामिल रहे और उनकी इसी पारी की बदौलत राजस्थान अपना पिछला मुकाबला जीत पाई है। इसके अलावा राजस्थान की तरफ से इनके कप्तान संजू सैमसन भी काफी तगड़े फॉर्म में नजर आ रहे हैं। अब अगर हम मुंबई की तरफ से बात करें तो उनकी टीम की तरफ से बल्लेबाजी की रोहित शर्मा, नमन धीर और तिलक वर्मा ने कमान संभाली हुई है। हालांकि पिछला मैच मुंबई हार गई थी, पर उस मैच में भी नमन धीर ने 14 गेंदों पर 32 जड़े थे, जिसमें उनके 2 चौके और 2 छक्के शामिल रहे। वहीं तिलक वर्मा की बात करें तो उन्होंने भी 34 गेंदों पर 64 रनों की शानदार पारी खेली। इसके अलावा गेंदबाजी में तो जसप्रीत बुमराह कमाल करते हुए आ रहे हैं। अब प्रेडिक्शन की बात करें तो दोस्तों, इन दोनों ही टीमों के बीच पिछले कुछ मैचों के हिसाब से हमें कह सकते हैं कि मुंबई का पलड़ा राजस्थान पर भारी है और क्योंकि ये मैच मुंबई के होम ग्राउंड पर हो रहा है, इसलिए हमें कह सकते हैं कि इस मैच में मुंबई के जीतने के ज्यादा चांसेस है। पर हाँ दोस्तों, अगर मैच से जुड़ी कोई भी न्यू अपडेट से टीम में कुछ भी बदलाव होता है तो उन सबकी जानकारी आपको मिलेगी सबसे पहले हमारे टेलीग्राम चैनल पर। और अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मैच की जो फाइनल प्रेडिक्शन होगी वो भी वहीं पर मिलेगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, ध्यान रखेगा अपना।